Hello everyone, welcome to my channel wheel of fortune 1111। कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे हो गाइस। सो आज की जो रीडिंग है वो कैंडल वैक्स रीडिंग होगी और आज हम देखेंगे कि जिस पर्सन के बारे में आप सोच रहे हो उस पर्सन की current feelings क्या है एंड वो आपसे क्या कहना चाहते हैं करंटली। सो एक टाइमलेस रीडिंग है, जब भी वक्त आप इस रीडिंग को देखोगे ये आपके लिए एप्लीकेबल होगा। तो आपके पर्सन के current thoughts and messages for you आज हम चेक करेंगे। बाकी डिटेल्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें। पेड रीडिंग्स के लिए energize gemstones, crystals, online tarot classes, online candle course, activated mist spray या रेमेडीज़ के लिए आप मुझे गिवन व्हाट्सएप नंबर पर, इंस्टा आईडी पर कांटेक्ट कर सकते हैं। सारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद हैं और वीडियो में भी आपको मेरा व्हाट्सएप नंबर दिख रहा होगा। सो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट कर लेते हैं हम आज की रीडिंग को। तो जब तक मैं स्टार्ट कर रही हूँ आप लोग प्लीज़ रिलैक्स कीजिए एंड लाइक ज़रूर कर दीजिएगा एक वीडियो में ताकि एक पॉजिटिव ऑरा क्रिएट हो सके। Let's see, relax कीजिए आप जब तक मैं स्टार्ट कर रही हूँ। ओके, सो देख लेते हैं। Let's start. सबसे पहली चीज़ मुझे यहाँ दिख रही है कि आपके पर्सन के दिल के अंदर बहुत ज़्यादा रोमांस एंड बहुत ज़्यादा पैशन भरा हुआ है जिसे वो अभी शो नहीं कर रहे हैं। ओके, कहीं ना कहीं आपके पर्सन आ, कुछ ना कुछ रीज़न के वजह से अपने अंदर के रोमांटिक साइड को या अपने अंदर के पैशनेट साइड को आ, दिखाने से you know रोक रहे हैं अपने आप को। तो आपके पर्सन मुझे कहते हुए नज़र आ रहे हैं, इनके हायर सेल्फ आपसे कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि मैं तुम्हारे लिए बहुत पैशनेट हूँ, बहुत रोमांटिक फीलिंग्स मेरे अंदर हैं, बट अभी वक्त नहीं है मेरा उन सारी चीज़ों को शो करने का। सो हो सकता है लाइफ में बिज़ी हूँ या हेल्थ वाइज ठीक नहीं है ये, या करियर वाइज फोकस है तो माइंड या दिल कहीं और डाइवर्ट नहीं करना चाह रहे। तो ऐसे कुछ रीजंस हो सकते हैं जिसकी वजह से हो सकता है कि आपको फील हो सकता है कि पहले की तरह ये पर्सन पैशनेट एंड अट्रैक्टेड आपके टूवर्ड्स नहीं है, but that is not the reality. दिल में इनके बहुत कुछ है बट बाहर नहीं निकाल रहे हैं, यही डिफरेंस मुझे दिख रहा है। सो, कहीं ना कहीं आपके पर्सन इन सारी चीज़ों को लेकर बात करना चाहते हैं क्योंकि उन्हें भी लगता है कि कहीं ना कहीं वो आपको बहुत ज़्यादा बुरी वाइब्स दे दे रहे हैं या ऐसा फील करवा रहे हैं कि इनका प्यार, इनका इंटरेस्ट कम हो चुका है, जो कि बिल्कुल भी सच नहीं है।
ठीक है, ये चीज़ मुझे यहाँ दिख रही है। करंटली इनके दिलो दिमाग में ये चलता हुआ मुझे नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन को ऐसा दिल से फील हो रहा है कि they are not doing enough for you and उन्हें ऐसा लग रहा है कि वो आपके लिए ज़्यादा कुछ कर नहीं पा रहे हैं और करने की क्षमता भी उनके पास उतनी नहीं है और you know शायद आपका इंटरेस्ट इनके ऊपर से हट कर किसी और की तरफ जा सकता है। तो एक इनसिक्योरिटी करंटली आपके पर्सन के दिल और दिमाग में काम करती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि उन्हें कहीं ना कहीं समझ आ रहा है कि जितना उन्हें इन्वेस्ट करना चाहिए इस रिश्ते पे अभी वो नहीं कर रहे हैं। एंड क्योंकि वो इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि आपको अगर कहीं और से वो चीज़ें, वो इन्वेस्टमेंट्स मिल जाएँ तो आपका इंटरेस्ट डेफिनेटली स्विच हो सकता है। तो उसी इनसिक्योरिटी में ये पर्सन है, तो कहीं ना कहीं समझ नहीं पा रहे हैं कि कैसे अपने लाइफ को इस रिश्ते के साथ बैलेंस करें और कैसे इस इस रिश्ते में, इस बॉन्ड में और आपको इक्वली वो इम्पोर्टेंस, वो लव काइम लव केयर टाइम दे पाएँ। ठीक है, ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है। सो, आपके पर्सन कहीं ना कहीं कुछ चीज़ों को लेकर आपसे बात करना चाहते हैं। ठीक है, उनका मन है कि वो खुल के बताएं कि वो अगर थोड़े से कटा कटा सा रहते हैं आजकल, या चीज़ों को एक्सप्रेस नहीं करते, रोमांस रोमांस नहीं करते, दिल की बातें नहीं करते, तो उसके पीछे का रीज़न क्या है, उसको लेकर बात करना चाहते हैं। फिर सामने से उन्हें ये भी समझ आ रहा है कि क्योंकि वो अब इन्वॉल्व नहीं होते हैं अच्छे तरीके से, वक्त नहीं दे पाते हैं, तो आपको वक्त देने वाला या देने वाली बहुत है, और जो उनसे आपको नहीं मिल पा रही वो किसी और से आपको इजीली मिल सकती है, तो आपका इंटरेस्ट दूसरे तरफ जा सकता है। सो कहीं ना कहीं आपके पर्सन इस चीज़ को कहीं ना कहीं समझ पा रहे हैं कि you know हमें करना चाहिए इनके लिए और हम नहीं कर पा रहे हैं, तो इससे हमारा रिलेशनशिप में दूरियां ज़्यादा बढ़ सकती हैं। ठीक है, तो इस मझधार में फंसे हैं कि कैसे क्या करें, कैसे बैलेंस करें या कैसे एफर्ट डालें जो उन्हें लग रहा है डालनी चाहिए, बट उन्हें ऐसा लग रहा है कि वो अभी अफोर्ड नहीं कर पाएंगे उतना एफर्ट। ओके, सो एक डुअल स्टेट ऑफ माइंड में आपके पर्सन कहीं ना कहीं मुझे दिख रहे हैं। ठीक है, सो आपके पर्सन आपको कहना चाहते हैं कि भले ही अगर मेरे तरफ से कोई कमी हो रही है इस वक्त, तो ऐसा मत समझना कि मेरे दिल में प्यार नहीं है या मैं तुम्हें नहीं चाहता या नहीं चाहती। मेरी मजबूरी को समझना कि ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ, क्या बीत रही है मेरे ऊपर कि मुझे ऐसा करना पड़ रहा है जहाँ पे मैं तुम्हें पूरा वक्त, पूरा प्यार नहीं दे पा रहा हूँ। तो अगर हो सके तो प्लीज़ एडजस्ट करना, मेरे लिए रुके रहना, किसी और के तरफ मत जाना, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए वो सब कुछ करना चाहता हूँ, करना चाहती हूँ जो तुम होप रखते हो। मेरे दिल में भी बहुत सारी उम्मीदें हैं, इच्छाएं हैं, तुम्हें खुशियाँ देने की इच्छाएं हैं, बट अभी मैं किसी और चीज़ में फंसा हुआ रहता हूँ, रहती हूँ।
जिसकी वजह से मुझे पता है कि मैं ट्वेंटी परसेंट भी इस रिश्ते में इन्वेस्ट नहीं कर पा रहा, लेकिन मैं चाहता हूँ कि तुम थोड़ा सा मेरे साथ स्ट्रगल कर लो, थोड़ा सा पेन बियर कर लो, थोड़ा सा पेशेंस रख लो। मेरे लाइफ में सब सही होते ही मैं तुम्हारी वो सारी ख्वाहिशों को, डिज़ायर्स को पूरा करूँगा, करूँगी। बस तुम किसी और के तरफ मत जाना, किसी और से वो टेम्परेरी रिश्ते मत जोड़ना, किसी और से वो इन्वेस्टमेंट्स मत लेना जो तुम मेरे तरफ से मांगा करते थे, ठीक है। सो ये आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स एंड थॉट्स नज़र आ रहे हैं जो आपके पर्सन आप तक पहुंचाना चाहते हैं, एक्सप्रेस करना चाहते हैं, बट हो सकता है किसी रीज़न से you know खुल के बात भी नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि उन्हें ये भी लग रहा है कि बात करने जाएंगे तो बात और बिगड़ सकती है, झगड़ा हो सकता है, इश्यूज़ क्रिएट हो सकती हैं। सो अगर चुपचाप रहने से सब कुछ सही चल रहा है या ठीक ठाक चल रहा है तो वैसे चलते हैं, ज़्यादा इसमें इस you know आग में ज़्यादा हवा नहीं मारते हैं, ठीक है। ऐसी एनर्जी आपके पर्सन की चल रही है। सो चलिए इस कैंडल को मैं पूरा मेल्ट होने दूंगी। लव लाइफ से जुड़ी हुई अगर आपकी कोई भी विश है, आप इस फ्लेम पे फोकस करते हुए अपने आइज़ को क्लोज़ करके विश मांग सकते हो। मैं आपको टाइम दे रही हूँ क्योंकि ये कैंडल पूरा मेल्ट होगा। ओके, सो मैं आपको टाइम दे रही हूँ, आप कर सकते हो। ओके, सो I hope कि आपने अब तक विश मांग लिया होगा। सो चलिए इस कैंडल को साइड में रख देते हैं, पूरा मेल्ट होने देंगे। सो चलिए अब हम कुछ मैसेजेस वगैरह भी चेक करेंगे। ओके, इसे साइड में कर देते हैं and then let's see. Finding out the truth crushed me. So कहीं ना कहीं मुझे यहाँ दिख रहा है कि आपके पर्सन को सेल्फ रियलाइजेशन हो रही है और उन्हें अब समझ आ रहा है कि अगर आप उनसे धीरे धीरे दूर हो रहे हो या धीरे धीरे आपकी एनर्जी कम हो रही है, आपका प्यार कम हो रहा है, आपका इंटरेस्ट कम हो रहा है, तो उसका रीज़न यही है कि उन्होंने आपके साथ सही तरीके से बिहेव नहीं करा, सही तरीके से आपको ट्रीट नहीं करा, ठीक है। तो अब तक वो अनजान थे इस चीज़ से कि उनके बिहेवियर, उनके एक्शंस कहीं ना कहीं आपको बहुत हर्ट करते हुए आ रहे हैं समय के साथ साथ, लेकिन अब उस चीज़ को रियलाइज़ कर पा रहे हैं कि उन्होंने ही आपको अपने आप से दूर किया है, उन्होंने ही आपको you know मजबूर कर दिया है कि आप इमोशनल होने के बजाय प्रैक्टिकल हो जाओ। तो यही चीज़ इनको अंदर से खाई जा रही है, टू बी वेरी ऑनेस्ट, ये चीज़ मुझे यहाँ दिख रही है, ठीक है, करंटली।
I am grateful for this spiritual lesson. तो कहीं ना कहीं समझ पा रहे हैं कि इनको बदलना चाहिए, लेकिन फिर ये समझ रहे हैं कि मैं कैसे बदलूँ अपने आप को, लेकिन स्टिल ये इस चीज़ के लिए ज़रूर ग्रेटफुल फील कर पा रहे हैं कि जो अब तक उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि उनके वजह से आपको दुख पहुंच रहा है, अब वो अपने आंखों से देख पा रहे हैं उनकी गलतियों को, ठीक है, उनके बिहेवियर को, उनके तौर तरीक़ों को, जिससे उन्होंने आपको बहुत बार बहुत बार तरीके से you know अलग अलग तरीके से हर्ट करा है। I regret lying to you. So कहीं ना कहीं आपके पर्सन को अपनी गलतियों का पूरा पूरा एहसास हो रहा है। जो भी चीज़ें उन्होंने आपसे छुप कर करी हो, झूठ बोला हो, अपने इमोशन से वो भागे हों, बहुत बार डिनाई किया हो, रूड बिहेव करा हो, दिल में प्यार रहते हुए भी आपके ऊपर गुस्सा दिखाया हो, ठीक है, अपना स्टडनेस, अपना ईगो दिखाया हो, उन सारी चीज़ों के लिए ये इंसान बहुत रिग्रेट में है, ठीक है, कि उन्हें ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए था। उन्हें आपके साथ हमेशा प्यार से, अच्छाई से रहने की ज़रूरत थी, ठीक है, उन्हें आपको समझने की ज़रूरत थी। I replay our conversation over and over. तो आपकी बहुत याद आ रही है उन्हें, ठीक है, एंड uh, कहीं ना कहीं uh, सारी चीज़ों को याद कर रहे हैं, जो चीज़ें आप दोनों के बीच में बुरी हुई उन्हें भी, जो चीज़ें आप दोनों के बीच में अच्छी हुई उसे भी, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों के थ्रू आपके पर्सन कहीं ना कहीं अभी गुजर रहे हैं। Just a second. We have I love you because when I find myself feeling sad, I am least comforted because I know that you can you will do anything so that the pain go away. आपके पर्सन करंटली इस चीज़ को भी महसूस कर पा रहे हैं कि जब जब वो दुखी हुए हैं, जब जब उनके लाइफ में कोई प्रॉब्लम आई है, आपने उनको हमेशा समझ लिया उनके बात करने के तरीक़ों से, उनके शक्ल को देखने से ही, और आपने कभी उनको you know छोड़ने का या अकेले रहने का नहीं सोचा। आपने हमेशा अपने तरफ से ट्राई किया उन्हें हैप्पी हैप्पीनेस देने के लिए, उनके लाइफ के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, उन्हें खुशियाँ देने के लिए। जब उनका मूड ऑफ हुआ करता था तब हो सकता है आप उनके साथ रहते थे, ठीक है, वो अगर आपको कहते भी थे कि उन्हें आपसे बात नहीं करनी या चले जाओ, तब भी आप उन्हें छोड़ के नहीं जाते थे। लेकिन जब उनको ये चीज़ें करनी होती थी तो वो आपको पूरे तरीके से अकेले छोड़ देते थे कि ठीक, खुद से ठीक होना है तो हो जाओ, नहीं तो I don't give a damn और I don't even care, ठीक है। तो इस चीज़ को समझ पा रहे हैं कि आप कितना सेल्फलेस थे इस इंसान के साथ। आप बस उनकी खुशियों के बारे में सोचते थे। आपने अपनी इच्छाओं को, प्यार को बहुत बार आपने अपने हाथों से गला घोटा है, आपने कभी उनसे मांग नहीं रखी, लेकिन जो चीज़ें ऑटोमेटिकली उनको करनी चाहिए थी आपके लिए, उन्होंने कभी नहीं करी। और ये चीज़ अब आपके पर्सन को कहीं ना कहीं समझ आ रही है पूरे तरीके से कि आप इतने ख़राब ट्रीटमेंट तो इनसे एटलीस्ट डिज़र्व नहीं करते थे प्यार के नाम में। इन्होंने आपके लिए कुछ भी नहीं करा है, बेयर मिनिमम तक नहीं करा है। इस चीज़ को ये सारी, इस पर्सन को ये सारी चीज़ें रियलाइज़ हो रही हैं, ठीक है। Let's see.
I hope the future will bring us together because I love you more than you know. तो ये पर्सन अब होपफुल हो रहे हैं धीरे धीरे। अब उन्हें लग रहा है कि नहीं, फ्यूचर में वो भी अच्छा कर सकते हैं, बदल सकते हैं, आपको भी खुशियाँ दे सकते हैं और आपसे तो उन्हें खुशियाँ मिलती रहती है। तो ये इंसान इस चीज़ को आप प्रायोरिटाइज़ करना चाहते हैं कि दे लव यू. पहले वो आपसे प्यार करते थे लेकिन आप उनके प्रायोरिटी लिस्ट में नहीं थे और लव रिलेशनशिप भी उनके प्रायोरिटी में नहीं था, लेकिन अब उन्हें ऐसा लग रहा है कि नहीं, यही तो सब कुछ है, बाकी सारी चीज़ें तो आती जाती रहेंगी। I am really sorry for messing up everything, you deserve so much more. तो इस पर्सन को ये चीज़ भी फील हो रही है कि आप बहुत बेहतर डिज़र्व करते हो, लेकिन ये इंसान आपको किसी और का नहीं होता हुआ देख सकते, बहुत पॉजिटिव है आपको लेकर, ठीक है। तो ये चाहते हैं कि बस आप उन्हीं के बने रहो और माफ़ी मांग कर एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, ठीक है। दिल से बदलना चाहते हैं आपके पर्सन आपके लिए, जिस तरीके से आप उन्हें देखना चाहते हो। I will marry you then you have to tolerate me forever. तो ये पर्सन आपको कमिटमेंट देना चाह रहे हैं, शादी करना चाह रहे हैं। उन्हें ऐसा लग रहा है जो भी हो हम दोनों एक दूसरे के लिए ही बने, हम दोनों एक दूसरे के ही जीवन साथी बनेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे उसे झेलना पड़े चाहे मुझे झेलना पड़े, हम दोनों एक दूसरे के साथ ही जीवन भर रहेंगे। ऐसी प्रॉमिसेस आपके पर्सन करंटली खुद से करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। Okay, I am not able to take decision right now, I don't want to hurt you as well. तो जैसे मैंने आपको रीडिंग में पहले ही बताया कि ये इंसान बहुत कुछ सोचते रहते हैं बट बोलते नहीं हैं, और सोचते भी हैं तो अप्लाई नहीं कर पाते हैं प्रैक्टिकली, ठीक है। तो ये पर्सन जो है अभी आपको कुछ खुल के नहीं बता रहे हैं क्योंकि ये नहीं चाहते हैं कि आ, किसी भी तरीके के इम्पल्सिव बिहेवियर की वजह से आपको फिर से ये हर्ट कर दें। तो अभी जो स्पेस अगर आप दोनों का बना हुआ है तो उसी स्पेस को मेंटेन रखना चाह रहे हैं ताकि कुछ उल्टा सीधा ना हो, कहीं झगड़ा ज़्यादा ना हो जाए, कहीं उतार चढ़ाव फिर से ना आ जाए इस रिश्ते में, ठीक है। क्योंकि इस ये पर्सन को कहीं ना कहीं लग रहा है कि इन्होंने ऑलरेडी आपको बहुत ही दुख दे दिया है, अब और नहीं दे सकते। I am happiest when I am right next to you, ठीक है। तो आप उनके हैप्पीनेस हो, ठीक है। उन्होंने सब चीज़ों को ट्राई करके, सारी चीज़ों को एक्सपीरियंस करके देख लिया है कि असली हैप्पीनेस उन्हें तभी मिलती है जब आप उनके साथ होते हो, ठीक है, आप उनके पास रहते हो। इसी चीज़ को देखकर वो अपने आप को बहुत लकी एंड प्राउड की फील करते हैं अंदर ही अंदर कि आप जैसा पार्टनर उन्हें मिला है, नहीं तो उन्हें ऐसा कोई भी इंसान नसीब ही नहीं हो पाता। ओके सो गाइज़, ये थी आप लोगों की रीडिंग। आई होप आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो please do like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में गाइज़, तब तक के लिए बाय बाय।